नमस्कार, मैं हूं मनविंदर। MBNNetwork पे आप सभी लोगों का बहुत स्वागत है। बात इतनी सी नहीं है कि arvind kejriwal, दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal को सात बार ed को इग्नोर करना पड़ा। वजह तो वही जानते हैं। बात यह भी नहीं है कि ed ने केजरीवाल को आठवां सम्मन भी भेज दिया है। बात यह है कि आठवां सम्मन एक बुरी खबर लेकर के आया है, क्योंकि ed ने इस बार नोटिस में कुछ क्लॉज जोड़ दिए हैं। ऐसा लग रहा है कि दिल्ली के सीएम arvind kejriwal के सितारे गर्दिश में हैं। ये भी समझ से परे है कि उन्होंने अपने जो सितारे गड़बड़ हैं, जो उनकी ग्रह चाल ठीक नहीं है, उनको शांत कराने के लिए अभी तक झाड़ फूंक क्यों नहीं करवाई है। वो कुछ लोगों का बिलीव है ना कि झाड़ फूंक करवाने से ग्रह शांत हो जाते हैं। तो केजरीवाल अभी तक सात सम्मन इग्नोर कर चुके हैं। ed के सामने सात बार नोटिस के बावजूद पेशी पर नहीं पहुंचे। ed ने इस बार अगले ही दिन केजरीवाल को आठवां सम्मन थमा दिया है, यानी कि 26 तारीख को उन्हें ed के पास पहुंचना होता है, लेकिन वो पहुंचते नहीं हैं और 27 तारीख को जैसे ही ऑफिस आवर्स शुरू होते हैं, केजरीवाल को आठवां सम्मन थमा दिया जाता है। अब इतनी जल्दी नोटिस का आना, it means ed का कुछ बड़ा प्लान है। आप जानते ही हैं कि दिल्ली उत्पाद शुल्क नीति मामले में चल रही है जांच आप पार्टी के कुछ लोगों के खिलाफ। इसमें कुछ लोग इस समय तिहाड़ में हैं, जिनमें मनीष सिसोदिया और उनके एक और साथी हैं। इसके अलावा अब केजरीवाल को लगातार सम्मन पे सम्मन आ रहे हैं, लेकिन केजरीवाल ed ऑफिस नहीं पहुंच रहे हैं। अब 26 फरवरी को arvind kejriwal को ed के सामने पेश होना था, लेकिन नहीं हुए। उन्होंने कहा कि ऑफिस नहीं जाएंगे क्योंकि मामला अभी कोर्ट में लंबित है और उसकी सुनवाई 6 मार्च को होनी है। अच्छा, पेश नहीं होने पे आप पार्टी ने ये भी कहा कि रोज सम्मन भेजने की बजाय कोर्ट के फैसले का इंतजार करिए, हम इंडिया गठबंधन का साथ नहीं छोड़ेंगे, हमारे ऊपर इस तरीके से मोदी सरकार दबाव ना बनाए। मैं दोस्तों आपको एक छोटा सा क्लिपिंग दिखाना चाहूंगी जो arvind kejriwal ने जब कल वो विधानसभा से बाहर निकलते हैं तो वो अपना एक तरह से उनकी ये समझ लीजिए कि अब जैसे ही केजरीवाल सामने आते हैं तो सवाल ये होता है ना,
गठबंधन का हिस्सा ना रहे हैं बार बार। जब ed खुद ही कोर्ट गई हुई है तो क्या ed को, केंद्र सरकार को कोर्ट पे भरोसा नहीं है? कोर्ट पे भरोसा रखना चाहिए ना, वो खुद ही कोर्ट गए हैं तो कोर्ट पे भरोसा, कोर्ट के आदेश का वेट करें। वो कोर्ट जो भी आदेश देगा उसके हिसाब से कर लेंगे। कोर्ट कहेगा भी जाओ तो जाएंगे। अब कोर्ट भी, कोर्ट में कार्रवाई भी चल रही है और साथ में समन पे समन भी भेजे जा रहे हैं, तो उनका मकसद बेसिकली ये है, इनफॉर्मली कई जगह से मैसेज आए हैं भाई गठबंधन तोड़ दो, गठबंधन नहीं तोड़ेंगे हम।
अब ये एक तरह से उनकी प्रेशर टैक्टिस है कि हम आ, इंडिया गठबंधन का साथ नहीं छोड़ेंगे और हम जो है मोदी सरकार हमारे पे दबाव ना बनाए। तो ये क्यों कह रहे हैं कि मोदी सरकार उन पे दबाव बना रही है? इनके किसी काम में कोई रुकावट तो है नहीं। मैं आपको आज इनका Twitter हैंडल भी दिखाती हूँ। बाकायदा ये लोग अपनी सीटों को लेकर के शेयरिंग वगैरह कर रहे हैं। सीटों पर देखिए आप, लगातार इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस चल रही है।
जैसा कि आप सभी को पता है कि आम आदमी पार्टी INDIAAlliance में है। INDIAAlliance में रहते हुए हम पांच स्टेट्स पे चुनाव लड़ रहे हैं। आम आदमी पार्टी के कैंडिडेट्स उतारेंगे। इसमें
आगे चलते हैं। मतलब सुबह से ही इनका ये प्रोग्राम चला है। देखिए ये मात्र अभी 51 मिनट्स पहले इन्होंने ये ट्वीट Twitter हैंडल से जारी किया है।
इसमें रहते हुए हम पांच स्टेट्स पे चुनाव लड़ रहे हैं। आम आदमी पार्टी के candidate उतारेंगे।
The same thing again again they are saying.
इसमें Total 23।
आगे देखते हैं। आम आदमी पार्टी इकलौती पार्टी है जो कास्ट बेस्ड पॉलिटिक्स नहीं करती है। यही कारण है कि जब पार्टियां अपने उम्मीदवारों का ऐलान लोकसभा सीट पर जाति धर्म बहुल देखकर कर करती हैं, तब आपने जनरल सीट ईस्ट दिल्ली से एससी से संबंधित श्री कुलदीप कुमार को दी है। ये अपने सफाई में बहुत कुछ कह रहे हैं। एंड मतलब आप ये देखिए कि इनको समन आठवां मिल चुका है, लेकिन मतलब इनको अभी इनके सामने इम्पोर्टेंस क्या है? ये टोटली जो इग्नोर कर रहे हैं ईडी के सम्मन को और तमाम सारी चीज़ें देखिए ये आ, इन इनका जो पानी को लेकर के विरोध हो रहा है। खैर ये आ, मसला दूसरा है। तो मैं उसी अपने पॉइंट पर आती हूँ कि ये ईडी के सामने क्यों नहीं पहुँच रहे हैं। ये कह रहे हैं कि रोज़ रोज़ सम्मन भेजने की बजाय कोर्ट के फैसले का इंतज़ार कीजिए, हम इंडिया गठबंधन का साथ नहीं छोड़ेंगे। यानी कि अचानक से इन्हें कांग्रेस से इतना प्यार हो गया है कि ये अपनी कानूनी कार्रवाई जो है उसको भी एक तरफ रखे हुए हैं। मुख्यमंत्री arvind kejriwal को आठवां सम्मन भेजा जा चुका है, जैसे मैंने आपको बताया है। इससे पहले ईडी ने इन्हें सातवां सम्मन भेजा था, लेकिन अब कोई ना कोई इनके पास लॉजिक रहता है। लेकिन आप ये देखिए कि इन्हें 26 को पेशी पर होना चाहिए था ईडी के सामने, जब ये नहीं हुए, पूरा दिन वेट किया गया, तो उसके बाद ईडी भी एक्शन में आ गई है। उन्होंने द वेरी नेक्स्ट डे आठवां सम्मन भेज दिया है, लेकिन ये आठवां सम्मन arvind kejriwal की मुश्किलें बढ़ा सकता है। केजरीवाल ने यह कहा था कि अगर अदालत इस संबंध में आदेश देगी तो वो ईडी के समक्ष पेश होंगे, और सम्मन पर केजरीवाल के पेश नहीं होने पर ईडी ने शहर की एक अदालत का रुख किया था। आपको पता ही है, उस पर 16 मार्च की तारीख है। इसी बीच आठवां सम्मन जारी हो गया है, लेकिन इसमें एक तर्क रखा है ईडी ने। उन्होंने ये कहा है कि ये नोटिस जो है, क्योंकि ये हमेशा कहते हैं कि नोटिस जो है इलीगल है, अमान्य है, अनुचित है, तो ईडी ने इस बार ये बिल्कुल साफ कर दिया है। उन्होंने ये कहा है कि आप इस नोटिस को अनुचित ना बताएं, ये बिल्कुल उचित है। और ईडी के इस रुख से ये लग रहा है कि केजरीवाल की मुश्किलें बढ़ने वाली हैं। अब वो परिस्थितियां बन चुकी हैं जो हेमंत सोरेन के साथ बनी थी, क्योंकि उनको जब आठ सम्मन दे चुके थे तो उसके बाद उन्होंने हेमंत के हेमंत केजरीवाल ही हमेशा आते हैं जुबान पर, तो हेमंत सोरेन को जब आठ सम्मन दे दिए थे उसके बाद फिर उन्होंने हेमंत सोरेन की चेजिंग शुरू कर दी थी और हेमंत सोरेन ने भी भागना शुरू कर दिया था। इसलिए जो ये क्लॉज लगाया है ईडी ने कि आपको पेश होना है, ये सम्मन इलीगल नहीं है, ये वैध और सही सम्मन है।
तो दिल्ली के शराब घोटाले में जो मनी लॉन्ड्रिंग के आरोप लगे हुए हैं, इसी मामले में पूछताछ के लिए ईडी ने arvind kejriwal को सम्मन जारी किया है। अच्छा, इससे पहले 22 फरवरी को, मतलब आप टाइमिंग्स देखिए कितनी जल्दी-जल्दी सम्मन दिए जा रहे हैं। इससे पहले 22 फरवरी को, मतलब आज 27 तारीख है ना देखिए, तो बाईस पाँच दिन में दो सम्मन इनको मिल गए। जो 22 तारीख को सम्मन दिया था उस पे केजरीवाल को 26 तारीख को पहुंचना था, यानी कि उनको सोमवार को पहुंचना था और वो नहीं पहुंचे और आज है मंगलवार। मंगलवार को उनको आठवां नोटिस आ गया है। अब आप ये देखिए कि इससे पहले 2 नवंबर, फिर 21 दिसंबर, फिर 3 जनवरी, फिर 8 जनवरी और फिर फरवरी दो, 2 फरवरी, 14 फरवरी, 22 फरवरी और अब आज का अगर जोड़ लें तो इनको फरवरी में ही एक, दो फरवरी, 14 फरवरी, 22 फरवरी एंड 27 फरवरी, चार नोटिस मिल गए इन्हें एक महीने में। It means ये शो करता है कि अब ईडी ने कमर कस ली है। और ये जो बार-बार एक बात कह रहे हैं कि कोर्ट में केस चल रहा है, तो कोर्ट ने ये कहा है कि आपको अगली तारीख पे ईडी के सामने पेश होना पड़ेगा। और ये क्या लॉजिक दे रहे हैं कि कोर्ट में केस चल रहा है। कोर्ट में जो केस चल रहा है वो एक अलग चीज़ है। आपको मैं बता दूं कि दिल्ली सरकार ने 2021-22 के लिए शराब नीति के तहत जिन शराब व्यापारियों को लाइसेंस जारी किए थे, उन्होंने इसके लिए रिश्वत दी, साथ ही मनपसंद शराब व्यापारियों को लाइसेंस जारी किए। हालांकि आम आदमी पार्टी ने इन आरोपों से इनकार किया है, क्योंकि जिस पे आरोप लगते हैं वो ये तो नहीं कहेगा कि मैंने इससे पैसे लिए, मैंने इससे पैसे लिए हैं। जो कॉन्ट्रैक्ट 5 लाख में दिया जाना था वो इन्होंने 50 लाख में दिया। तो आप देखिए ये पैसा जो है आम आदमी पार्टी की जेबों में गया ना। इस पर दिल्ली के उपराज्यपाल वी के सक्सेना अलर्ट होते हैं और उन्होंने गड़बड़ी के चलते पूरा जो ये इनका प्लान था शराब नीति का, इसको रद्द कर दिया और पूरे मामले की जांच cbi को सौंप दी। और उसके बाद cbi की जांच में जो रिपोर्ट्स आती हैं उसके बाद ईडी की एंट्री होती है और ईडी ने फिर इनको समन पे समन देने शुरू किए। लेकिन इनको पता है कि इन्हों, इन्होंने कहाँ कहाँ गलती की हुई है, इसीलिए ये ईडी के सामने नहीं जा रहे। और इनके दो साथी ऑलरेडी इसी मामले में, मनीष सिसोदिया और मिस्टर सिंह, ये दो लोग अंदर हैं तिहाड़ जेल में। और एक इनके साथी और हैं, बाकी कई शराब कारोबारी भी हैं। कुछ लोग इसमें जो सरकारी गवाह बन गए थे, उन्होंने इनके सारे भांडे फोड़े हैं और उन्होंने ये बताया कि फेस मी पे बाकायदा बातचीत होती थी। अच्छा, फेस मी पे इसलिए बातचीत होती थी क्योंकि उसका शायद से रिकॉर्ड कलेक्ट नहीं हो पाता। लेकिन अब टेक्निक बहुत आगे चला गया है। सारे डिजिटल रिकॉर्ड्स जो हैं वो cbi ने कलेक्ट कर लिए हैं, ed को दिए, ed ने आगे कोर्ट में भी सबमिट कर दिए। अब कोर्ट में जब सबमिट हो गए तो इनसे पूछना ये है कि ये सब आपने कारनामे किए हुए हैं, आप बताइए कि आपने ये किए हैं या नहीं किए हैं। और ये बात इन्हें पता है क्योंकि इनके दो साथी ऑलरेडी सेम केस में अभी तक उनकी जमानत नहीं हो पाई है। ये मामला बहुत गंभीर है। इन्हें इस पूरे मामले की गंभीरता का भी अंदाज है। किन्हें? arvind kejriwal को। तो इसलिए ये ed को फेस नहीं करना चाह रहे। ed को फेस करेंगे तो जाहिर सी बात है, जिस तरीके से हेमंत सोरेन दसवें सम्मन के बाद ed के शिकंजे में आते हैं और अब ये दिखाई देने लगा है कि ये सिचुएशन मार्च के महीने में ही इनको ed अपने शिकंजे में लेगी, यानी कि इनसे पूछताछ करेगी। इतना ज़्यादा इन, इन्हें उस सिचुएशन में ला करके खड़ा कर दिया जाएगा कि इन्हें ed के सामने आना ही पड़ेगा। सोलह तारीख दी है कोर्ट ने, ज़्यादा दिन नहीं है, लेकिन इस बीच ed जितने चाहे सम्मन दे सकती है, लेकिन उसकी भी एक लिमिट होती है। उस लिमिट के बाद वो केजरीवाल पे उनकी गर्दन तक पहुंच सकती है। ये अब आज आठवां जो इनका सम्मन आया है उससे क्लियर हो गया है। और इनको जो तारीख मिली है आठवें सम्मन पर, वो भी बहुत नज़दीक की मिली है। मतलब इन्हें किसी तरफ से छोड़ा नहीं जा रहा है। इनको जो सम्मन दिया गया है आठवां सम्मन, वो इनके लिए काफ़ी बड़ी मुसीबत बनने वाला है, क्योंकि ये बहुत दिनों से चीज़ों को टाल रहे हैं। और you know ED जो देश की प्रीमियम एजेंसियां, जांच एजेंसियां, उनमें एक है और उन्होंने आठवें सम्मन में इस तर्क को खारिज कर दिया है कि केजरीवाल को पेश होने के लिए जो भेजा गया नोटिस है वो अनुचित है, क्योंकि मामला स्थानीय अदालत में विचाराधीन है। तो ये कोई लॉजिक नहीं है, इसको पहले ही ed ने क्लियर कर दिया है। अब अब इन्हें पहुंचना ही पड़ेगा। इन्हें दो मार्च को पहुंचने के लिए कहा है ed के सामने। तो ये देखना बड़ा दिलचस्प होगा कि अब तक ये मतलब सात सम्मन इग्नोर कर चुके हैं। देखिए, ये दिल्ली के सीएम हैं, ठीक है, लेकिन एक जब किसी आम आदमी को किसी भी तरह का कोई नोटिस पुलिस की तरफ से ही आ जाए, थाने की तरफ से आ जाए, मैं कहती हूँ कि चौकी से ही कोई व्यक्ति आ जाता है, तो जिस दरवाजे पे वो कॉल करता है, कॉल बेल दबाता है, उसको देखते ही उसे बहुत शर्म महसूस होती है कि पुलिस का कोई व्यक्ति उसके घर आया है या कोई नोटिस आ जाता है, लोग क्या कहेंगे। लेकिन लोग क्या कहेंगे ये फिक्र तो केजरीवाल को है ही नहीं। इन्हें तो अपने जो लॉजिक हैं उनको बड़ा करके दिखाना है कि मैं नहीं जाऊंगा। अब तक तो ये कह रहे थे कि सारे इनके जो सम्मन हैं गैरकानूनी हैं, इलीगल हैं, लेकिन अब इस बार ईडी ने भी क्लियर कर दिया है कि आपको जो सम्मन भेजा गया है वो ऐसा नहीं है, उसमें ऐसा कुछ भी नहीं है, आपको पहुंचना ही पड़ेगा। तो दोस्तों ये देखना भी बड़ा दिलचस्प होगा, क्योंकि जो ईडी ने तर्क दिया है कि आप ईडी नोटिस को खारिज कर देते हैं अनुचित बता करके, तो ये जो नोटिस है ये अनुचित नहीं है। तो आपने मेरे साथ पूरा वीडियो देखा, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। आपको अगर मेरे कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो आप मेरे इस वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और जो बेल आइकन है उसको ज़रूर दबा दें ताकि सभी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सकें। तो अभी के लिए इतना ही दोस्तों, आप अपना और अपनों का ख्याल रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। जय हिंद, जय भारत।